एक अलग कहानी है और ये कहानी मुझीप रेंचन जी इक लिखने है , ये कहानी अपने आप में ऐसा है , कि आप इस फिल्म को देखने पहले स्विक कहानी पढ़ेंगे तो आपको कहानी विशे में अपने हा़ने मालूम हुद गाएगए कि क्या कहानी का तादू blending है मैं बिस्पन से मुझी प्रेमचन जी की कहानियों को पढ़ता रही, पढ़ पढ़कर मुझे उन कहानियों को अभिन्या की रूप में देखा, और उसके साथ मैंने 2006 में पहली फिल्म मंत्र बनाई, उसमें मैंने अपना पुरा कहानी लिखी, डायरेक्षन दिया, गेत लिखा, तो में ने काहनी मुझे, तो मैंने का इसको मैंने मुझे इसका मुख किर्दाद मुझे निवाना तो उसी साफ से फिल बन गई और और तमाम उद्देश हैं कि आप आगे उसी मोखा देंगे तो उसी बताएंगे आपको सबसे पहले मैं मीडियो को थैंक्स कहना चाहूंगी जिसकी वज़े से हम स्टार बनते हैं सुपरिस्टार बनते हैं तो सबसे पहले आपको थैंक्स इसके बाद में हमारे प्रोडूसर और इडियो भी है उसमें में लीड किया है तो उनको बहुत बहुत थैंक्स जो उन्होंन का डिरेक्शन बहुत अच्छा है जिसको एक्तिक período काम कृफ़वाना जानते इसके बहुत अच्छे और इसमें मेरा कारेक्टर है चमप का जो कि एक क्षुलबुरी करेक्टर शुलबुला करेक्टर है तो मुझे यह करेक्टर करके बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा और उसके लिए मैं थैंक्स कहना चाहूंगे, आगे भी मैं चाहती हूँ ऐसा ही करेक्टर करूँ हूँ और ये सवा से लिए हूँ जो मुंसी प्रेम चंद का आदारीत है, उनकी कहानी है, तो असंतोर गुपता जी क इन्हों ने उसको रिटन भी किया है, हीरो भी है, प्रोडिक्सर भी है, तो आलिम बन गुपता जी मैं बहुत क्लोस आपका पोस्टर में लिखता है, मुझे रगुविर यादर जी की याद दिलाता है, क्या इस तरह के आपको कॉंपलिमेंट मिले हैं कि आप रगुविर य क्या मॉनिटर पर आके, ये कैसे मैनेज किया? बहुत सब इजी काम है, आप देखे कितने आप लोग हैं, उसके सब के बीच में आप अकेले ही मुझसे क्यों सवाल पूचने हैं, और भी तो लोग हैं, तो एक आदमी बहुत कुछ कर सकता है, मेरा अपना सोच है, हम जीरो से हीरो मन सकते हैं, और आपके अंदर लगन होनी चाहिए, इसी काम को यदि आप में लगन है, सब कर सकते हैं, मैंने इस फिल्म में अपने गीत भी मैने लिखे, पांच गीत हैं, उनको लिखा मैने, तो मतलब क्या मुझे बोलें, आप देखेंगे फिल्म को, तो आप मुझे Go cara, वावा निशित करेंगे. कानियों का सिर्पार है या नहीं हमारे बीच के हमारे अपने देश के ऐसे कहानी कार है हम इन पर बहुत बहुत काम कर सकते हैं और कहानियों के साथ साथ में मनुरंजन दे सकते हैं हम अपने आनिवाली प्योरी को सिच्छा दे सकते हैं आनिवाली प्योरी को मुंशी प्रेंच जी कि पिसरे में कुछ नहीं उठाएंगे तो एक वो सितारा बहुत छोटा सा सितारा बनके रह जाएगा हमारा बस में उदिश यह कि मुंसी प्रेमचन जी को हम जितना हीरो बना सके हमारे लोग करते हैं तुमारी नॉन कॉस्ट इस्टार फिल्म है तो हमारे पास सब कभाफ ह तो हिस थाथ हम गोखना करते हैं पहले अब हांजित अपने बच्चों को इस कहानी के मा अगभ हम चैथाएं ने काहानी लिख है हमांज स्टूडेंट हमारे आपिभावत हमारे अचेशर अचेशेम नहें लोग आते ह्लिगरा बच्चों को बच्चों के में फिल्म धेकी प कि अच्छी तो इसके लिए सम्पूर रूप से इसका टैक्स प्रिक जिया गया है टैक्स प्रिक आपने बात करी और एक बहुत इंपॉर्टन्ट फिल्म है क्या आपको नहीं है कि आपको जब फिल्म रिलीज होनी की का गारुपे है मुझ्षी जी खुद जहां से थे वहां उच स्टेट के सी अम्सिया के मुलाकात करी जाए है वह हमारे यूपी के हैं और हम इसके बाद फिल्म रिलीज के पहले हमारा एक मन है कि हम अब उनक्या गाहां है लमई बनार इसके पास वहां जाके भी एक प्रिस्टांस्मिस करना चाहते है मेरा यह मन है कितना इंपॉर्टन है मैं आप से पुछना जोंगा मैंडव की सर ने जैसे बताया कि बच्चों को आज की जनरेशन को बना चले और बहुत सी फिल्में बनती है आज कर लब देखना है कि बहुत कॉपी पेस्ट हो रहा है वाई साहूं से लेनी है हॉल्यूट से लेनी लेकिन एक इस तरह की सेंजिबल फिल्म है जो हिंदूस्तान के संस्कृति या उनके इस तैजीब को बताती है कितना इंपोर्टन है इस फिल्म को टेक्स करी हो जाना है हमारी फिल्म तो सोचल मेसेज है अपने आप में एक मैसेज है फिल्म हमारी फिल्म का टाइटल और जैसे मुझी प्रेम संदे की स्टोरी है तो उसको लेकर के तो हमारी फिल्मी एक मैसेज है और सद से बेस्ट एक्टिंग जो की है हमारे संदोज बुटा जी ने की है बहुत अच्छी जब आप इंकी एक्टिंग देखिएगा तो आप खुद बिना तालिया बजाए नहीं रह पाएंगे बहुत बेस्ट एक्टिंग की है इनों ने अच्छी आप कितना मैं समस्ता हो भी टेक्स भी रहना बहुत बहुत बढ़ करते हैं कि आप लोग दिखा दें तो छोटा सुब्यक्ती भी लगेगा कि हम पड़े लोगों बीच में और एक मेरा मन बहुत यह करता है कि हम हमारे बच्चे आज भी आज भी हमारे बच्चे हिंदी विशे में बहुत थ्रेल होते हैं हम बहुत सी बातें अंग्रेजी में करते हैं हम अपने यूपी में इसका एक कोई हिंदी पखवारा चलाते हैं हम हिंदी दिवस बनाते हैं लेकि हिंदी विशे में कुछ भी काम जी करते हैं हमने अपनी फिल्में कोसिश किये कि 100% उसमें हम हिंदी का प्रियोग करें, मैंने कास्टिंग हिंदी में किये, अधिकांस अपने मेन पोस्टरों में भी मैंने हिंदी का काम किया है, तो हम सरकार से या अपने आनी वाली प्रियों को कहीं जे कि इस भीसे में बच्चे हमारे हिंदी में जितना अधिक से दिक काम हो से सुजान भगत उस पर हम उसका ट्राटिर में ने चेंज गया है सिनियर सिटिजन इसके बाद मेरी ओ फिल्म है सिनियर सिटिजन अच्छा कब तक फिल्म बिलीज हो रही है और 22 अपरेल अज बहुत से एक अलग फिल्म की फिल्म देखें जिसे उनको सुकून मिले उनको लगे कि हमारे बीच में अभी ऐसे कलागार सच मानिज सजी बहुत से लोग हम बहुत से बड़ी उम्र के लोगी मुंसी प्रेंजिन जी को नहीं जानते हैं हमारा बस एक उद्देश से कि एक एक बच्चा आज का जो इस्टूडेंट है वो मुंसी जी की काहनियों को माध्यम से इस काहनी के माध्यम से वो बच्चा मुंसी प्रेंजिन जी को जानने लगे पहचानने लगे और उनकी काहनियों के अनुसार वो उसमें ढ़ने लगे उस से प्रेरणा ले उचरक तनन की जो प्रेर आनगे की जो जाएशन उस से प्रेरणा ले उस से प्रेरणा ले वस पिंद लिम मारग देसा हां थैंक की सो मुछ